अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुदस्सिर नज़र। WordPress के Chapter 15 में आपको खुशामदीद कहता हूं और इस चैप्टर में हम स्टार्ट करेंगे WordPress theme development. Chapter 15 से लेके हम चैप्टर 30 तक WordPress theme जो है वो डेवलप करेंगे। बिल्कुल इनिशियल स्टेज से हम डेवलप करेंगे। सिर्फ आपको करना ये है कि आपको एक जो है वो थीम डिज़ाइन करनी है और उसके बाद उसको एच टी एम एल में कन्वर्ट करके अपने पास रेडी रखना है। उसके ट्यूटोरियल्स आपको urdututs से आपको मिल जाएंगे। आपके पास जो है वो urdututs पे मौजूद है एच टी एम एल के 30 डेज़ के ट्यूटोरियल्स। अगर आप ये देखेंगे तो आप एच टी एम एल पे काम कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर आप ट्यूटोरियल्स में जाएंगे और हमारे पास यहाँ पे काफ़ी सारे जो हैं वो ऐसे ट्यूटोरियल्स मौजूद हैं जो कि आपको बताएंगे किस तरीके से आप थीम जो है वो लेआउट डिज़ाइन कर सकते हैं फ़ोटोशॉप के अंदर। तो बस एक थीम रेडी रखिएगा। इस ट्यूटोरियल में हम डिटेक्ट करवाएंगे WordPress को जो कि हमारा थीम होगा उसको। तो पिछले ट्यूटोरियल में हमने एक जो है वो कस्टम थीम नेट से डाउनलोड करके उसको जो है वो कस्टमाइज़ किया था और जो कि आपके सामने है स्क्रीन के। और हमारे यहाँ पे नेविगेशन और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें जो है हमने चेंज की थी, कुछ चीज़ें ऐड भी की थी और, और उसको हमने ख़त्म कर दिया चैप्टर 14 तक। अब चैप्टर 15 से लेके और चैप्टर 30 तक इंशाल्लाह हम डेवलप करेंगे थीम और आप 30 डेज़ के बाद इंशाल्लाह एक बहुत अच्छे जो है WordPress डेवलपर बन जाएंगे। मैं इसको यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ और हमारे पास यहाँ पे जो एडमिन पैनल है वो मौजूद है और उसमें मैं हूँ अपीयरेंस में, थीम्स में। आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे तीन थीम्स, तीन थीम्स जो हैं वो इंस्टॉल हैं। एक है बिज़प्रेस जो कि करंट थीम है, हमने एक्टिव किया हुआ है, जो कि हमने नेट से डाउनलोड किया था और S M themes dot com से। और उसके अलावा हमारे पास जो दो बाय डिफ़ॉल्ट थीम्स होती हैं WordPress के अंदर वो हमारे पास यहाँ पे मौजूद है, 2011 और 2010। अब हमें एक थीम डिटेक्ट करवाना है WordPress में जो कि हमारा कस्टम थीम होगा और वो हमने बनाना है जाके हमारे पास वैम्प में, क्योंकि मैं लोकल होस्ट पे काम कर रहा हूँ तो मैं वैम्प सर्वर इंस्टॉल किया हुआ है। और उसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू ई डायरेक्टरी और उसके बाद हमारे पास है WordPress का फोल्डर जो कि हमारा फोल्डर है जिसमें हमारी ये साइट जो है वो चल रही है। तो इसको मैं ओपन करूंगा और उसके बाद आपके पास जो WordPress है वो आ जाएंगी तमाम फाइल्स उसकी और फोल्डर्स। उसके बाद आपने जाना है डब्ल्यू पी कंटेंट के अंदर। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे थीम्स, प्लगइन्स, अपग्रेड्स, अपलोड वगैरह वगैरह के फोल्डर्स जो हैं वो मौजूद हैं।
थीम्स के अंदर आपकी तमाम जो फील्ड थीम्स होंगी जो कि आप अपनी साइट में इंस्टॉल करना चाहते हैं या इंस्टॉल कर चुके हैं या फिर रखना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं वगैरह वगैरह, जो भी है आप इसके अंदर रखेंगे। और प्लगइन के अंदर आप ऑफ कोर्स जो आपके प्लगइन्स हैं वो आप रखेंगे, जो कि हमने यहाँ पे काफ़ी सारे प्लगइन्स इस्तेमाल किए हैं, जैसे कि कस्टम विजेट एरिया और उसके बाद S two member, side bar login, tiny advance वगैरह वगैरह। चलें जी, हम बढ़ते हैं हमारे थीम की जानिब। मेरे पास यहाँ पे तीन फोल्डर बने हुए हैं, बिज़प्रेस 2011 और 2010। तो हम यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम उसमें हमारी तमाम जो भी फाइल्स होंगी थीम की वो हम यहाँ पे रखेंगे, जो कि हमारा कस्टम थीम होगा। इसका नाम मैं रख देता हूँ थर्टी डेज WordPress. ओके, और अब मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। हमारे पास यहाँ पे ये देखें फोल्डर खाली है। अगर मैं इस पेज को रिफ्रेश करूँ तो हमारे पास यहाँ पे एक एरर आएगा जो हमें बताएगा कि हमारे पास यहाँ पे फोल्डर तो मौजूद है, लेकिन हमारे पास यहाँ पे स्टाइल शीट जो है वो अवेलेबल नहीं है। स्टाइल शीट अवेलेबल होगी तो उसको WordPress डिटेक्ट करेगा और उसकी इंफॉर्मेशन उठा के यहाँ पे ले आएगा कि ये जो थीम है वो मौजूद है। अगर आप इसको एक्टिव करना चाहते हैं तो एक्टिव कर लीजिए, अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हो डिलीट कर दीजिए। इसी तरीके से हमारे पास ये ऑप्शंस जो हैं वो आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पे एक थीम फाइल क्रिएट कर देता हूँ जो कि होगी स्टाइल शीट की। मैं यहाँ से ये जो पाथ है इसको कॉपी कर लेता हूँ ताकि मुझे ज़्यादा फोल्डर्स जो हैं इसको एडिटर के अंदर ओपन ना करने पड़े। कोमोडो टेक्स्ट एडिट में इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर आपके आपके पास कोई और टेक्स्ट एडिटर है तो वो भी चलेगा। अगर आप कोमोडो टेक्स्ट एडिटर डाउनलोड करना चाहते हैं तो चाहिए गूगल डॉट कॉम पे और वहाँ पे लिखिए कोमोडो एडिट 7.1 और आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक नई फाइल क्रिएट करूँगा, फाइल के अंदर जाके न्यू और न्यू फाइल, कंट्रोल एन जो है इसका शॉर्टकट है। और उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे आप देखते हैं मेरे पास यहाँ पे टेक्स्ट शो हो रहा है, मैं यहाँ से चेंज कर दूंगा इसको सी एस एस के नाम से। सबसे पहले मैं आप, आपको ये पता होना चाहिए कि सी एस एस में कमेंट कैसे करते हैं कोड को। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे लिखता हूँ थीम नेम, ओके, और अब मुझे इसको कमेंट करना है तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे कोड में जाऊँगा और आप देख सकते हैं कमेंट रीजन, मैं कमेंट कर दूंगा। अब ये मेरे पास कमेंट हो गया। अब ये सिर्फ मुझे कोड के अंदर दिखाई देगा, बाहर ये किसी काम का नहीं है। तो यही इन्फॉर्मेशन मुझे चाहिए, मैं इसको कमेंट करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे इन कमेंट वाले टैक्स के नीचे जो है दरमियान में मैं अपने थीम की इन्फॉर्मेशन जो है वो डाल दूंगा। सबसे पहले थीम नेम, जो थीम नेम मैं इसको थीम नेम दे देता हूँ thirty days WordPress course, okay, thirty days WordPress course.
चलिए, और उसके बाद theme U R L, theme U R L है H T T P colon slash slash W W W dot urdututs dot com. और उसके बाद है ऑथर, ऑथर है मुदस्सिर नज़र, तो मैं मुदस्सिर नज़र यहाँ पे लिख देता हूँ। और उसके बाद है ऑथर यू आर एल कि भाई ऑथर की साइट कौन सी है, तो वो भी मैं दे देता हूँ H T T P, H T T P colon slash slash W W W dot urdututs dot com, बल्कि यहाँ पे स्लैश मुदस्सिर लगा देता हूँ, हालांकि है कुछ नहीं, मुदस्सिर जैसी कोई साइट नहीं है, लेकिन लिखने में क्या हर्ज है। और उसके बाद आएगा आखिरी डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में हम डाल देते हैं, डिस्क्रिप्शन की स्पेलिंग गालिबन गलत है, तो डिस्क्रिप्शन चलें जी, यकीनन सही होगी। तो डिस्क्रिप्शन में हम थोड़ी सी जो है इन्फॉर्मेशन अपनी साइट के बारे में अगर डालना चाहें तो डाल, डाल सकते हैं, तो मैं डाल दूंगा this theme is designed by Urdu Tuts and it's for thirty days WordPress course. चलें जी, ये हो गया। और उसके बाद वर्जन, वर्जन अगर आप डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। मैं इसको नाम देता हूँ वन पॉइंट ज़ीरो। चलें जी, अब मैं इसको सेव करूँगा और सेव करने के लिए मुझे पाथ चाहिए होगा, जो कि मैंने पहले ही कॉपी कर लिया था। इसको मैं सेव कर दूंगा यहाँ पे और इसका नाम रख दूंगा मैं style dot C S S. Sorry, ये जो है वो style dot C S S तो गलत हो गया, आ, इसको डिलीट कर देते हैं यहाँ से। Okay, style dot C S S, चलें सेव। और अब हमारे पास जो style dot C S S की फाइल है वो हमारे पास आ गई है। अब मैं अगर रिफ्रेश करूँ इसको जाके तो हमारे पास जो है वो टेम्पलेट is missing का एरर आएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी रखना है, जो कि हमारे ये, ये जो आप देख रहे हैं एक व्यू आ रहा है सारे तमाम थीम्स का, वो भी हमने रखना है, जो कि मैंने पहले ही बनाया हुआ है। और वो ये रहा, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अब भी हमारे पास एरर आ रहा है, क्योंकि हमें यहाँ पे एक इंडेक्स की फ़ाइल भी चाहिए होगी। तो मैं एक इंडेक्स की फ़ाइल बना देता हूँ और उसको चेंज कर देता हूँ यहाँ से पी एच पी और इसको सेव कर देता हूँ मैं। उप्स, आ, मैं यहाँ पे पाथ कॉपी करना पड़ेगा, मैं इसको पाथ को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंडेक्स डॉट पी एच पी। चलें जी, सेव। और अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ चलिए अब हमारे पास जो ये थीम है वो आ गया, आप देख सकते हैं थर्टी डेज WordPress कोर्स और थीम बाय मुदस्सिर नज़र। ये तरीका था हमारे थीम यहाँ पे डिटेक्ट करवाने का। मैं इसको एक्टिव करूँगा तो हमारे पास एक्टिव करने के बाद गालिबन कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि इस थीम में कोई एक्स्ट्रा फाइल वगैरह कुछ भी नहीं है। अगर मैं इसको ओपन करूँ तो इज़ नथिंग, कुछ भी नहीं, कि हमारा जो फाइल है वो बिल्कुल खाली है और हमने इसको यहाँ पे फ़िलहाल डिटेक्ट करवाया। अगले ट्यूटोरियल में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हम यहाँ पे कोड वगैरह जो है वो डालेंगे और किस तरीके से दूसरी तमाम फाइल्स जो है हमारी साइट की वो रखेंगे। तो आपको इसके लिए एक टेम्पलेट चाहिए होगा जो कि एच टी एम एल में आपका बना होना चाहिए, रेडी होना चाहिए, ताकि आप इस ट्यूटोरियल को, इस कोर्स को आगे लेके चल सकें और मुझे फॉलो कर सकें। तो मिलेंगे इंशाल्लाह अगले ट्यूटोरियल में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।